साइस्त्र सब्द मात्र जो वानी, ताको कलेश वानी सब्दा देते, ताको वी कलेश हुव खंड को, तापर दजा धरू तिंधे रहेते. प्रणदार सुंदर साची आपके मन में संसे होता होगा, कि हमारी वैदिक सनातन पवराणिक हिंदु संस्कृति में कलेश की प्रक्रिया कहां से सुरू होती है, कहीं भी भागवत की कता हो, रमेड की कता हो, या कहीं भी एक घड़ा होता है, घड़े के उपर कुछ अन के दाने रखे जाते हैं, आम के प मंदिरों के उपर भी कई घड़े रखे जाते हैं, कलस की अकृति में, इसका एक विशेश कारण है, एक अख्याई का है, अलंकारी रूप से सिधांतों को समझाया गया है, बेद के मंदिरों में इस प्रसंग को संकेतों में कहा गया है, एक सुपरन है, वो अपने चोच में अमरित लाता है, अमरित किस में भरावा है, एक घड़े के अंदर कलस, जिसको घड़े के अंदर अमरित प्राए, और आने कथा भी आपने सुनी होगे, कि समंदर से अमरित निकलता है, जिसको इंदर का पुप्त्र जयनत ले करके भाग निकलता है, देवु और अशुरों म वसिभूत कर लेते हैं, वे उनको मदिरादे पिला देते हैं, और देता को अमरित पिला देते हैं, देवता उस अमरित का पान करके अमर हो जाते हैं. अलग-अलग मंत्रों में अलग-अलग तरीके से इस तत्य को समझाया गया कि जो सुपर्ण है वही अम्रित का पान करता है यह और अम्रित का पान करने से क्या होता है तमी विधित्वात मृ मृत्यु मेक्ति जो पर्मात्मा है वहीं अमरित शरूप है और उसको प्राप्त करने के बाद ही मृत्यु के बंधन से चुटा जा सकता है। देव और असुर क्या है हर प्राणी के अंदर दैवी सक्ति है और आशरी सक्ति है। देव और आजरी दोनों सक्वियों में संहार्ष कर होता है ब्रहत रुपी तपसे देवतां ने प्रहतों को प्राप्त कर लिया ऑर अमिर्थ को प्राप्त करेना और यो सुपर्ण की आवस्था में प्राप्त सब्सक्राइब किसको कहते है वाला पक्षी आप बाड़ी में सब पड़ते हैं कि ब्रह्मात्माँ के दो पंक हैं एक इसक के और इमान की प्रेम और ज्ञान का ग्यान अटुट विष्वास दिलाता है। की अम्रुत को प्रतेग ब्रहात्म को चाहिए रुपी पक्षि को ज्ञान और प्रेम के पन्क धारन करने पड़ेंगे जिसको इसको इमान का जो अक्षर 75 लगाता है सिमिंदर जेता है ऑक्षर का बहुता है ऐगाता है या का और दूजा कोई सवरूक एक है लीला दोई ने अच्षराती है जब सत्त्य के मंन राखर्श है अब्याकर्श जिस अधर के प्रमिश्ठ tease होता है तो उसको नरायन कहा जाता है अपने कलिस की चपाइव में सुना है कि राज कहया कच्छ सुनके अब तो मूद अंकूर कल्स होत सवन को नूर पर नूर से नूर महामती जी की आत्मा कह रही है कि राज कहया कच्छ सुनके, मैंने कुछ सुनकर कतातपर क्या है कि हिलाया हिर्दे बैठ सक्षात, राज की लिला का बढ़न कौन कर रहा है, जो हबसे में महामती जी को दर्शन देता है, युगल सुरूप भी तो राज का बढ़न कर रहे हैं, स्यम्मा जी का सबसे पहले सिंगा आत्मा कर रहे हैं, कौन बढ़न कर रहे हैं, राजी कावेस बढ़न कर रहे हैं, राजी कावेस ही सभी रामतों का बढ़न कर रहा है, इसलिए महामती जी की आत्मा कर रहे हैं कि राज कहया कच्छू, कुछ राज का बढ़न किया है, कुछ सब्द का से क्या है, राज तो अन पारा है तो कि यहां की भासा में यहां के दुश्टंतों से रामतों के मात्म से मैंने 100 रिला अध्वध प्रेम की ज्यलक को दरसाया है इस ये करते हैं कि रास काया कच्छ सुन के, ऐसा नहीं कि देवचन जी के मुक्स्य सुन करके चोपाईया बना दी, तब तो दास बाड़ी हो जाएगी, रास को कहने वाला कौन है, स्वाइम अक्षरा दी, और महारास के लिला अनंत प्रेम में है, अनंत आनंद में है, उसका इस प्रकड़ों में राजगरंद के नोसो साइद सोला या कुछ चोपाईयां होंगी, उतनी चोपाईयों में राजगरंद को दिसा मातर रुपी बढ़न है, सुकदेव जी काने का प्रियास करते हैं, लेकिन भागय जोस कही पंचेदाई रास बढ़ना नहुआते हैं, महा साक्षे दिला दे गई अन Radha इस महारास का बढ़न करने की साम्मर्त इसरे सिस्ट्य में नहीं है, वो तो ब्रह्मात्माओं की रास है, उसको बढ़न काउन कर सकता है किसी ब्रह्मात्मा के तन से स्वयम्राजी अविचि सरूप ही कर सकता है राज कया कुछ सुन के अब तो मूल अंकोर राज में किसका बढ़न किया गया है हद से परे बेहत की सब्दाती तिला का बढ़न किया गया है बेहत से परे कौन है अक्छर और अक्छरतीत का शुरूप है दोनों का शुरूप कहां विराजमान है परमधाम में हद के परे बेहत मेरा मूल अंकूर जागरत हो गया मेरा मूल अंकूर का है? मूल मिलावे में मैं अक्षरातीत के चरणों की सानेदिता में बैठ कर अपने परात्प को देख रही है मैं जानते हूं कि मेरी परात्प मूल मिलावे में राज जी के चरणों में बैठ कर इस माया के खेल को देख रही है खेल वक्त की पहली चुपाई कहां से सुरू होती है ऐसा खेल दिखाईया जो मांग ले आए हूँ अब कैसे मैं अर्ज करूँ कहों कोई मांग याता हूँ मैं उस परात्म को देख रही हूँ जो मुल मिलाया में राजी के समुक बैठी है ना बोल सकती है ना हस सकती है ना रो सकती है ना अपनी बाते कर सकती है अपने सामने बैठी पराणिस्वर को भी देख रही है बस बते हैं लेकिन राजची आपने इस माया के संसार में परंधाम के जो वाणी दिये इस वाणी से आपके सरूप में अपनी सुर्ता से डुब कर मैं अपनी परात्म के तन को देख रही हूँ, सब सुन्दर साथ के तनों को देख रही हूँ, इसको कहते हैं अब तो मूल अंकूर, राज इस होत सबन को नूर पर नूर सिर नूर। नूर पर नूर का तरुथ्परिकिय है। एक नूर है, जो राज के रूप में आउतरित हुआ है। ये नूर आगे थे आया अख्छत होड के पार, इस अब जाहिर कर चलिया आया निजगरवार। तीन नूर है, नूर पर नूर सिर नूर, ये नूर इस तार्तम वाणी का प्रकास भी नूर है, बेहत का ज्यान भी नूर है और अक्षर की पहचान का ज्यान भी नूर है, वैसे तो इस चुपाई के अलग-अलग विद्वान अलग तरीके से बाख्या करते हैं, लेकिन अंतरा में इसको शमझा देता हूँ, मुना व चुपाई भी अस्पार शुप्स से हो जाएगी सास्त्र सब्द मात्र जो बानी सास्त्रों में जो सब्द है वो क्या है किवल ग्यान रूप है सास्त्र सब्द मात्र जो बानी सास्त्रों की जो बाणी है जितने ग्रंत है वो क्या है सब्द मात्र है पर मात्मा क्या है सब्दों से परे इस माया के संसार में सब्दों के माध्यम से ही कहा जाता है जैसे राजी कैसे हैं तो सब्दों में तो हम बताने का प्रियास करेंगे कि करोणों सुर्यों से ज़्यादा प्रकास्मान, करोणों चंद्रमा से ज़्यादा सी तल करोरो फूल की कुमलता से भी अधिक कुमल हम एक समझाने का प्रियास कर रहे है वास्तों में राजी की सोबा के लिए न तो दूद की स्वेतता सक्छम है बताने में न फूल की सुगंधी बताने में सक्छम है न चंद्रमा की सिदलता न सूरिका तेज क्योंकि यह सभी जड़ पदा थे इसने महामेतीजी ने कहा अर्सभका बन्नन किया ले मसाला इतका मैं यहां के सब्दों से मैं दृष्टान दे रहा हूँ सास्त्र सब्द मात्र जो बानी सास्त्रों की बानी क्या है सब्द मात्र केवल कहकर संतोष दिलाने के लिए क्योंकि इसके बिना संसार में काम नहीं चलता ताको कलस बानी सब्दातीत उसके उपर मुकुट के रूप में ये सब्दातीत विहत किवाई है पांचो पांडो सगे भरता है लेकिन युदिश्चिर जब सिंहासन पर बैठते हैं तो राजा का मुकुट विसेस प्रकार से सुसजित किया जाता है अरजुन भी मुकुट पहनते हैं भीम भी मुकुट पहनते हैं नकुल सदे भी मुकुट पहनते हैं लेकिन युदिश्चिर चुकि सिंहासन पर भी राजमान होना है इस दिये उनका मुकुट विसेश रूप से सजा जाता है राजा की पैचान कैसे होती है पांचो भाई जा रहे हैं पैचान कैसे करेंगे उसके मुकुट से करेंगे कि जो राजा होगा उसका मुकुट कुछ विसेश होगा बले ही सगे भाई हो तो क्या इसे ही, एक बार हिटलर से सुबाज चंदर बोस मिले हैं, लेकिन सुबाज चंदर बोस के सामने कई हिटलर जैसे अकृतिव अले हैं, लेकिन सुभायस चंद्रबोस ने अपनी प्रतिवास से पेचाल लिया कि वास्तिविग हिटलर कौन है उसी तरह से मुकुट बताता है कि राजा कौन है मंदिर के उपर जो कलस बताता है कि ये मंदिर है कलस नहीं होता है तो क्या होता है पता नई चलता कि, हाम मंदिर की गरिमा क्या है, सायस्त्र सब्द माद्र श्प्दातित, सब्दातित वाड़ी क्या है, वेहत की वाड़ी संसार के सारे गरंद कहां तक कबलन करते हैं निराकार तक कबलन करते हैं चोदे तब को वका का कोई बोले ना एक हरफ आप चारुवेदों के विद्वान से बात कीजिए कल मैंने चर्चा में बोला था चाहे कोई चारुवेदों को पढ़ ले छे दर्सनों को पढ़ ले अंत तो गत्वा क्या कहता है आधी नरायन जो अक्छर के मन का प्रतिभासिक सरूप है उसी को परमात्मा माल लेती है दुनिया और जो इस्तिरिष्ट के कणकण में प्रकृत के सुच्छतम सरूपों में जि आधी नरायन सुयम के स्रूप को नहीं जानते निराकार से परेकी बातने जानते उनके तन से वेद का उतरान होता है लेकिन वो भी नहीं जानते कि विदन बनातम सा क्या रेकिन तार्तम जनक प्रकास आ गया तो इनी धन मग्रंतों से जिन जानों सास्त्रों में नहीं है सास्त्रों में सब कुछ पर जीव सिष्ठ के पामी जा की अकलिए मितुच जागरत पुद्धी का जो प्रकाष होता है हिर्दय में तो इन Madhandessus की साक्षियों से सत्तिकी पैचान हो जाती है निग में गम के ब्रह्ट की सो क्यों समझे खौवी दम सो एक करूं सब्जायर रूहला के दम स्यामा जी के तार्तम ज्यान से वास्तिविक सत्य की पेचाम मुति है स्रिष्ट के प्रारम से चारो वेदों का उतरन प्रगट हुआ और इन्हीं चारो वेदों के वाख्या में चार उपवेद च्छ अंग च्छ उपांग 1127 सखाओं की रचना हुए लेकिन कोई भी सच्छ तानंद परब्रह्म के सो लिला अद्वेद सरुप की व्याख्या नहीं कर पाया था अब तार्तम वाणी का प्रकास आया तो हम क्या कहते हैं हद पार भी हद है भी हद पार अक्छर अक्छर पारवतन है जागी इंदर इस संपुर्ण स्रिष्टी उस निराकार में लेको प्राप्त हो जाती है उसके परे क्या है कोई नहीं जानता था तो प्रड़म क्या होता है ताको कलस मानी सब्दाती दुनिया के धर्मगरंतों को एक जगह रख दिया जाए तो इनका जान क्या है निराकार तक का इन धर्मगरंतों के उपर सब्दाती जो वेहत की वाणी है वेहत की वाणी क्या है आप पुरी वेहत वाणी को पढ़ बेहत में जो लीला खेली गई वो महारास के रुप में दिश्ट वोचर होती है अबि आपने सुना रास कयाक कच सुने के अब TOP लंकूर जो रास की वाड़ी है वो बेहत की वाड़ी है और संसार के सभी धंगंतों के झान के उपर कलस के रूप में मुकुट के रूप में किसकी सोभा है बेहत बाड़े अर्थात महारास का वड़न ताको भी कलस हुओ अखंड को ताफर धजा धरू तिन थे रही थे हद का के उपर सोभा के रूप में कौन विराजमान होगा बेहद और बेहद के उपर सोभा के रुप में मुकुट के रुप में किसकी सोभा है परमधाम के ज्यान की सोभा है तीन ब्रमान्ड है हद के ब्रमान का सासम की लिला कौँ कर रहा है आदे नरहा है बेहद में किसकी लिला होती है अक्षर की परिकर्मा ग्रंथ में पहले लिख दिया गया है श्री परिकर्मा किताब इलाही दुलीन इस परिकर्मा ग्रंथ को इलाही दुलीन का आगए अखंड दुलीन अखंड दुलीन क्या है अक्षरातीत के हिर्दे से जो प्रेम और आनंद का रज प्रवाईत होता है वही परमधाम के 25 पक्षों के रूप में दिश्ट गोचर होता है वही रज स्यामाजी और सक्षियों के रूप में दिश्ट गोचर होता है प्रेम और आनंद का सागर जब अपनी लहरों के साथ कीड़ा करता है तो जो सोभा होती है उसको कहते है परिक्रमा ग्रंथ अश्ट पहर में परंधाम की अत्माएं अपने प्राणिस्वर के साथ जिस प्रेम में आनंद में लीला का रस्पान करती है उसमें डूबी रहती है उसका वर्डन जिस परिक्रमा ग्रंथ में कहा गया है इस दीश को कहते है इलाही दुलिन अखंड की सुहागिन अब प्रितम अक्षरातीत क्या कह रहे है ताको भी कलस हुओ अखंड को संसार के सारे ग्रंथों का ज्यान कहां तक ले जा रहा है तारतम ग्यान के अभाव में निराकार था उसके इपर जो मुकुट के रूप में सुबा किसकी है बेहत वाड़ी जिसको राज की वाड़ी क कहा है कि महामती जी ने कहा है कि राज कहया कच सुन के अभ तो मूल अंकोर मेरी परातम मेरी जागरत हो गए कलस होत सवन को नूर पर नूर सिर नूर तीन नूर हैं एक नूर बेहत का नूर दूसरे नूर जिस अक्षर के बारे में कोई जान नहीं सका था हक तरफ जाने नूर अक्षर और दूजान जाने को पर बातून सुध तिन को नहीं हक की लम दिखावे सो देखिए भी तक में एक परसंग आता है बानमकुन जी देवचन जी को दर्सन देते हैं और कहते हैं कि देखो हरदास जी जिनसे तुम सेवा करवा रहे हो ये देवचन जी देवचन दर नहीं है इनके अंदर तो राधा जी है जिनके प्रियतम की कृपा से मैं अखंड हुआ हूँ इस दिये इनसे मैं सेवा नहीं करवा सकता तुम इनके प्रियतम के बागे विस्तर देदे मेरी मुर्थ ही नहीं दे आप भाव क्या है बालमकुन जी बांके बिहारी को ही अक्षराती समझते हैं पांके बिहारी से आगे केवल और सबस्रुप का यान तो बालमकुन जी को भी नहीं है अक्षर की पंच वासनाई भी नहीं जानती है कि केवल और सबस्रुप से परे क्या है इस दिये वेद में लिखा है कि यह जितना जगत है इसके भी परे अपने सुरुप से व्यापक हो रहा है जो पहला मंत्र पुरुशुक्त का होता है वो इसी संदर में आगे कहा जाता है कि इस ब्रह्मान्ड से परे जो चतुस्पाद भी भूती है अक्षर की चतुस्पाद भी भूती है यह जो सत्सरुप केवल सबलिक है इस सत्सरुप के परेपरवन्दम परेपरवन्दम का सुरूप है देखिए वेद तो मैंने नहीं कहें वेद किसके तन से प्रगट हुए चारिशियों के अंदर आदी नराहिन से लेकिन आदी नरहिन को स्वेम पता नहीं है कि चतुस बाद विभूती का अर्थ क्या है तुपाद उर्दुदेट पुर्सकर अर्थ क्या है यह कौन जानता है जिसके पास तार्थम ज्यान का प्रकास होता है इस दिया कलस ताको भी कलस हुओ को अखंड को राश वेहत किवाड़ी अक्षर की पंच वासनाएं भी मूल अक्षर को नहीं जानती कुछ जानते हैं कि सबलिक अक्षर है और केवल अक्षरातीत है क्योंकि केवल ब्रह्म में अक्षरातीत के परम धाम के कुरबवे अंसका प्रतिभीम पढ़ता है आप पुरान संगिता बढ़न पढ़िए पुरान संगिता में इसक रबत तो प्रेम संभाद तो परमधाम का है। लेकिन जब सुभा का बढ़न होता है। तो आप देखिये उस सारा बढ़न जो है कवलब्रह्म की भुंका का बढ पुखराज बहने है लेकिन परम धाम में एक पत्त्यु का रस है और पुराण संझिता में जो बढ़न है प्रेम की दस भूमकाओं का बढ़न है उसमें वियोगरस भी है परम धाम में भी बिर-प्रलम्द रस बियोगरस नहीं है इसका असे क्या है सारा बढ़नन खिचड़ी हो गया है राज जी की कृपाज से बढ़नन करने वाले ने तो प्रयास पहुत किया संकर जी बढ़नने का प्रयास करने लेकिन संकर जी भी खिचड़ी कर दे रहे हैं क्योंकि उनके हिर्दे में यान तो उतरित हुआ है लेकिन राची के अवेश के बिना परमधाम का वड़न कैसे हो सकता है आप देखिए जेते पैगंबर भै पाई जिबराहिल से बोजर की जिसको आप जोस कहते हैं कतेब की भासा में जिसको जिबरील कहते हैं संत साहित में उसको नित्यानाद सद्गुरु मांते हैं कबीर जी को मानने वाले और उन्ही का प्रकास जब आता है चाहें कबीर जी कहें चाहें सुकदेव जी कहें चाहें संकर जी कहें चाहें योगेश्वर सिकर्ष गीता कबन करें नीराकार से परे काज्यान बिना जिब्रील के बिना परब्रम के जूज के कोई एक सब्द भी नहीं कह सकता लेकिन जिब्रील परंधाम के बारे में कुछ नहीं जानते है अस्राफिल को मालू है लेकिन अस्राफिल भी परमधाम की लिला और राजी स्यमाजी के सिंगार को नहीं जानते तो ससरुप में जिबरील और अस्राफिल दोनों का निवास है ससरुप का तो जान है इतना मानते हैं कि इसके परे जो परमधाम है उसमें अक्षर अक्षर अतीत का सुरूप है लेकिन कैसा है दोनों को अदेश नहीं है कुछ भी कहने का और जिबरील ने तो देखा भी नहीं असरा फिल फिरवल्या अर्स अजीम की मां जबराईल जबरूत के हद छोड़ सक्किया नहीं आप सोचिए जब जब जबरील को सबसे परे का जान नहीं मिल पाया तो नारायन के द्वारा कैसे पता चल सकता है कि तिरपाद उर्दुदेद पूर्शा का रज़ क्या होता है इस सब लोग इसको अलंकारिक बढ़न मान मान करके चूप होते रहे हैं और आगे क्या कहा है कि कलस होत सबन को नूर पर नूर जो नूर पहला नूर है रास वड़न रास बेहत कि रिला उसके पर ही को नूर पर नूर कौन है अच्छर और अच्छर के पर ही कौन है अच्छर के आत्माने परम्धाम के इस वर्डन में, ताको भी कलस हुव अखंड को, सास्त सब्द उपात्र जबानी, ताको कलस बानी सब्दाती, कलस के ऊपर कलस कौन है, नूर के ऊपर नूर कौन है, सभ दुनिया के धन्गरंदों के नूर का जो ज्यान की प्रकास है उसके उपर मुकुट के रूप में रखा है वेहत की वानी का ज्यान कलस के रूप में और उसकलस के उपर एक दूसरा कलस रखा है दोनों कलसों में क्या है जान रुपी अमरित है इस सत्कों संकेतों में कहा गया है कि सुपर्ण कलस से अमरित का रसस्वादन करता है अमरित को प्राप्ट करता है वैसे वेत के भी दोनों ने सुपर्ण सब्द की व्याख्या में बहुत समय लगाया है वेत में कहा गया है कि सुपर्ण हो ऐसी गरतमान दिवम गच्छ स्वपत हे आत्मान तु सुपर्ण है तु जान और प्रेम के पंकों से उनने वाला सुन्दर पक्छी है तु इस प्रकृति मंडल को पार कर दिवम गच्छ स्वपत दो लोग को तुझा और उस आनंद में धाम को प्राप्त को लेकिन बिना तार्तम के इसका रश कोई कैसे समझेगा बस काम चलाओं अर्थ होता रहा संसार इसी में बठकता रहा अब महामते जी के द्वारा यह कहा जा रहा है कि यहां जो कलस के रूप में परिक्रमा कलस के उपर कलस के रूप में यह परिक्रमा ग्रंथ है परमधाम के लिला का बढ़न आज तक कोई चांच जबरेल हो अस्राफील हो कोई भी 25 पक्षों में ब्रहमण नहीं कर पाया था और तो और अक्षर ब्रहमई भी चांदनी चाहुक से लोट आते रहे हैं अक्षरातीत का सतंग यदि मूल मिलावे में या परमधाम के सभी पक्षों में ब्रहमण नहीं कर सका तो स्रिष्टी का सुपन में बुद्धी से जीने वाला प्राड़ी भला कैसे जा सकता है आदी नरायन तो निराकार परे नहीं जा सकते अक्षर की पंचवसना यस चतुस पाद विभूति से परे कुछ जानने सकते और राज जी के बारे में कि अवल अक्षर को पता है वो भी पूरा सिंगार नहीं पता है तो इस संसार से आप कैसे कट सकते हैं कि आसंसार अक्षर-अक्षरातीत के बारे में कुछ जानेगा इसलिए महामिती जी की आत्मा करी है तापर धजा धरों तिम्थे रहित कलेश के उपर भी ज्यान की धुजा ब्रमिज्यान की धुजा में जो फ़रा रही हूं वो भी सब्दातीत धुजा है उस धोजा किसकी परतीक है? गरिमा की परतीक है, ऐसी गरिमा जो सब्दाथी थह, तापर धजा धरू तिन्धे रहित का त्याद पर की है? सब्दों से परे, जो धोजा भी लगाई है वो भी सब्दाथी थह, अर्था जो पर्मधाम के जान की महिमा है, उस जान के लिए जो धोजा बता रही है कि ये सब्दातीत धोजा है, सब्दातीत इसकी महिमा है क्योंकि इस प्रकण से प्रकण में आगे कह दिया है सुपन बुद्ध पे कुंठलो या निरंजन निरकार सुपन की बुद्धी आप जानते हैं काफी कुछ तेज दिमाग रखती है कंपूर्टर चलाने में, मोबाइल चलाने में लेकिन वह भी अपनी बुद्धी का आठ परसत से ज़्यादा उपयोग करने की सामर्थ नहीं रखती कि वह आदी नरायन हैं जो सौपरसत बुद्धी का उपयोग कर सकते हैं आपके मस्तिस्क में इतने कोस हैं कि सभी कोस जागरित हो जाएं तो दुनिया की सारे किताबों को आप कंठस्ट कर लेंगे लेकिन इतना करने के बाद भी आप निराकार से परे की वस्तुकता नहीं जान सकते हैं तो आप सोचिए निराकार के परे बेहत है बेहत का सुरूप क्या है आपके अंदर एक छोटी सी चेतना है जानते हैं कितनी भी दोड लगाई है मन उसकी सारी इनोर सीटियों का जियान इकठा कर लेगा तो कहां तक पहुँचेगा हिंक्स वोसोंस तक पहुँचेगा उसके बाद चुपी लगा जाएगा पुछा जाएगा कि मन का सुरूप बताओ नहीं बता सकता है जीव का सुरूप बताओ लेकिन जीव का सुरूप ता है पुरा सरीर चैतनी रहता है संसार ना आत्मा के बारे में जानता है ना परमात्मा के बारे में जानता है क्योंकि संसार का कोई भी सुक्ष्मदर्शी यांत्र यह नहीं बता सकता जो सब्द प्रमाद सब्द स्वर सरूप रस गंद से जो त्रिकुनातीत सरूप परे होता है उस आत्मा और परमात्मा के सरूप की विवेचना मानों की बुद्धी से तो क्या आती नराय की भी बुद्धी से हो पाना संभू नहीं है इस दिये जो यह तार्तम वाणी है बेहत वाणी के उपर परमधाम की यह तार्तम वाणी जिसमें खिल्वत प्रिक्रमाद सागर सिंगार का जान है जिसको तार्तम का तार्तम करते हैं और इसकी गरिमा की जो धचा है यह भी सब्दतीत है अब हमें सोचना होगा कि हमें कौम सी संपता मिली है इस चुपाई से आगे की चुपाई में कह दिया है मगज बेत कतेव के बाधे हुते जो बतन आध करके अब लो सखी कब हो न खोले कि आज तक किसी न खोला नहीं था वेदू में संकेत दिया जाता था कि अमरित कलस के अंदर रखा हुआ है सुपाण उड़ करके उसको प्राप्त कर सकता है अमरित का कलस कहां मिलेगा सुपाण कौन होगा तार्तम ज्यान के बिना सब्तों की व्याख्या से वास्त्रिक रहस समझ नहीं पाता इस दिया मंदिर पर तो हम कलस जढ़ाते हैं लेकि जानते हैं मंदिरों की सुपा किस से होती है ज्यान से होती है प्रेम से होती है आज हमारे स्वाज में 400 मंदिर है 400 मंदिरों में 400 विद्वान तो क्या 40 भी अच्छे विद्वान नहीं है और 40 तो क्या कहूँ बोईसमें भी बन सकते हैं, लेकिन मंदिर की सुबह तभी होगी जब जान चर्चा हो, सुंदर साथ से मैं एक बिसे साग्रे करूंगा। देखे ये माया के संसार है संसार में कोई कहीं भी रहेगा स्रीजी के साथ 5000 की जमात थे और 5000 की जमात में कई ऐसे सुन्दर साथ थे जो स्रीजी के भी अवगुण दखा करती थे इस ये चौपाई अवतरित हुई है कई अवगुण लेवे धनी का करे आप भी अवगुण तो यदि आप सोचते हैं कि संसार में कोई भी पूर्ण होगा जिसके में अंदर कोई कमी नहीं हो तो कभी भी संभूव नहीं है 400 हमारे मंदीर हैं हमारे समाज के हैं पड़ामी कहте हैं जानी जानदी कहें आरती पूझा तो हो जाती है ज्यान का प्रचार नहीं होता जबकि नियम होना चाहिए ज्यान पीट की तरफ से प्रतेक रभिवार को ई-मेल गोश्टी कायोजन किया गया है उसके बारे में असुक जी आपको सुचना दे देंगे कि उसके सदस कैसे बना जाता है उसमें भी 500 सदस होने चाहिए धाई सो पौने तीन सो अधिक सदस अधिक संख्या आती है जदि सारा समाच में से कम से कम हजार के भी सदस बनेंगे तो हर अभिवार को ई-मेल की गोश्टी से एक गंटे की चर्चा जा सकती है जितने ग्यान के मैं चाहूंगा सब सुन्दर साथ हर ग्यान के अदर पर गोश्टियां करें बाणी चर्चा का अधिक सदिक फैलाव करें इस समद्ध में एक बात मैं काना चाहूंगा दाहोत के अंदर जितने मंदिर है जैसे उमरिया है मंदोर है और भी जो जो मैं सबका नाम नहीं जानता खरड़ी में भी आपका मंदिर है आपका ज्यान केंदर है कुछ पिछले कुछ सालों से विवात के कारण सुन्दर साथ में कड़वाट रही सबने जाना बंद कर दिया है मैं सबसे विनम रागरे करूँगा कि प्राणनाद ज्यान केंदर जाना प्रारम करें वहां जो जो जो प्रीत हो था है सात में त्योंतों मोही को हो थे सुक जो जो विरूद करते हैं सात में अंतवाई को हाई एक तूजर आप किसी का अभूर देख सी है क like a to you आपकी आत्मा को क्या मिलेगा इस दिये पुराने मतभेदों को मिटा कर सब नए सीरे से एक नया जीवन प्राइरम करें हर चाहें उमरिया हो चाहें खरड़ी हो मंडोर हो जितने ज्ञान के अंदर हैं हमारे ज्ञान पिट के कई विद्वान हैं दाहोद में सुर्परतावें विजय जी हैं अर्जुन जी हैं राम सिंग वाई हैं कोई ने कोई आपको उपलब्द रहेगा हर ज्ञान के अंदर से गोष्टी जदी आप नई फैलाएंगे तो क्या होगा ज्यान के अंदर सुने पड़े रहेंगे और सबसे बड़ी बात जो मैं काना चाहूंगा कि आप सनिचित होगा जब आप सुन्दर साथ प्रेम करेंगे इसलिए पुरानी सारी बातों को डिस्ट बीन में डाल दीजिए किसने क्या कहा क्या नहीं का और मेरे अग्रव पर खरड़ी में सभी सुन्दर साथ जाना प्राइडम करेंगे यह मैं विश्वास दिलाता हूं कि सबसुन्दर साथ को एक जूट रहने किया हो सकता है और दूसरा मैं निवेदन आपसे करूंगा कि तीन सबर्सों में कभी बालिकाओं की सिक्षा के लिए कोई बेवस्ता हमारे समाज में नहीं कि आप जानते हैं आरी समाज में एक से एक कई विदुसी वहने हैं जो चारो वेदों का जान रखती हैं चारो वेद उन्होंने कंठस्त किया है प्रभाई समाज में जाई है आज मैं नाम लेकर क्या कहूं संकरचारी को भी एक वेद भी कंठस्त नहीं है एक वेद क्या तो आधा भी वेद कंठस्त नहीं है कि 1000 मंत्राइब कि समक्रचार्य को कॉझ था नहीं नाम लेना अच्छा नहीं होता है लेकिन अनका बोधिक इस्तर क्या है गीता अपनि शडर वेदां से आगे कोई नहीं गया लेकिन अचारियां है चार-चार वेदों का ज्यान रखती हैं लेकिन हमारे समाज ने बहनेों को क्या क्या दिया देखो तुम सड़क पर सवारे निकल रही है क्यों नाचो राजी को रिचाओ कभी सिख्छा की बेस्था नहीं की लिए और जदी बच्चियां बीदसी बनेगी तो आपकी बाणी फै नाम कोई एक हजार रूपया देने को मासिक तयार नहीं जोते हैं अब जानते हैं 6000 सुंदर-शाथ जर्दी अपनी मासी काहसे एक हजार सुंदर साथ्साथ हर महीने के विए एक अट्ट हो जाएगा और गुर्खुल को बनने में डेर्ड शाल लगेंगे, डेर्ड साल का मतलब एक करोड़ पुचास लाख रुपे की रासी एकत्रित हो सकती है, जब आप रेस्टोरेंट में जाते हैं तो एक हजार दो जार तो खाल लेते हैं लेकि राज जी के नाम पर एक हजार जदी महिने में नहीं निकाल सकते तो मैं नहीं मानता कि आपके दिल में कुछ प्रेम है अभी साध्य वीवा का सीजन चल रहा है हर कोई अपने नाक उची करने के लिए खुब पानी की तरफ पैसा वाएगा क्यों दिखावे के लिए पानी में पैसा क्यों बहाते हैं अच्छे अच्छे बिंजन बनाते हैं उस साज मारे समाज में कोन है लेकिन हर समाज के पास एक दो नहीं पांच हजार अचारी है जिसमें अनेक हों है जिन उन्होंने चारुवेदों को कंटेस्ट किया हैं इस हमारे में थो हालप लिए है एक बार कई साल पहले एक जगा कारक्यम लखा था भोर कुंडिया के गोर्दरा जिले में उसमें रस्मी कांजी भी थे, सुर्णायन जी भी थे, घर-घर हम लोग गए कईयों को तारतम के छे चुपाई तो क्या एक चुपाई भी याद नहीं थी जो समाज अपने दिक्षा मंतर को याद नहीं कर सकता, उस समाज का भ unified क्या होगा इसलिए सुंदर-όσुंदर मंदिरों से केल जगने नहीं होगी होल लगिए कोई पांच करोर का, कोई दस करोर का, कोई कुछने करोड का, कोई पांसो करोर का मंदिर बन रहा है मंदिर तो बने रहेंगे सोने के थंबो से सोमना मंदिर बनाता है लेकिन वहाँ कोई भी बिद्वान नहीं था इस जिए अब जितने भी हमारे मंदिर है समय गोष्ठियों की मात्ता बढ़नी चाहिए और सब सुन्दर साथ जिए अथा संबो है प्रेयास करें हजार सुन्दर साथ का एक समोह बन जा जो हर महीने एक एक हजार दे जो ज़्यादा सामर्थिवान है दो दे सकते हैं, तीन दे सकते हैं किसी के घर के बजट में कोई कमी नहीं आएगी जिसकी पचास जार की आमदनी आती हो या पचीस जार की पेंसन आती हो तो एक हजार राजी के लिए निकालेगा तो कोई कमी नहीं होगे लेकिन उससे जो गुर्कुल का निर्माण होगा जब तक धर्ती रहेगी मैं समझता हूँ हजारों विदुसी बच्चिया निकलेगी जो अक्षरतीत की वाणी की गर्जना करेगी और वहीं वाणी सारी संसार का कल्याण करेगी इस दिये मैं आसा करूँगा कि दाओत का सुंदर साथ मेरे निविदन को स्विकार करेगा और वाणी के परचार में जी तोड़ से लगेगा और गुर्किल के लिए भी यथा संब़स रहे करेगी अधित जानकारी है तू हमारी वेबसाइट www.spjin.org पर आएं और हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें धन्यवाद झाल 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 झाल